Hello students, once again welcome back to our YouTube channel Vishal Jihuli. Student, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं इस यूट्यूब चैनल पे regularly Lalji prasad sir की बुक set theory का solution अपलोड करता हूं। तो इसी क्रम में मैं आज आपके लिए लाया हूं एक्सरसाइज टू बी के क्वेश्चन नंबर वन का solution. एक्सरसाइज टू बी जो है हमारा सिर्फ और सिर्फ न्यू बुक में दिया हुआ है, ओल्ड बुक जो हमारा है उसमें एक्सरसाइज टू बी नहीं दिया हुआ है, उसमें सिर्फ एक्सरसाइज टू दिया हुआ है, जिसका सॉल्यूशन मैं ऑलरेडी अपडेट अपलोड कर चुका हूं इसी यूट्यूब चैनल पे और जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही मैंने एक्सरसाइज वन, टू और थ्री का पूरा सॉल्यूशन इसी चैनल पे अपलोड किया है, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप उन वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। क्वेश्चन वन हमें दिया गया है कि लेट ए वन बराबर one ten eleven, A two बराबर two four six eight, A three बराबर फाइव सेवन, ए फोर बराबर two five seven and A five बराबर टू फोर फाइव। ये चीज़ हमें दिया गया है। A one, A two, A three, A four और ए फाइव का वैल्यू हमें दिया गया है and I equals to two three five दिया गया है। आई का वैल्यू जो है हमारा टू थ्री फाइव है और जे का वैल्यू है टू फोर फाइव। तो हमें बोला गया है find union of I belong to I A I, मतलब I belong to I A I का हमें यूनियन सबसे पहले निकालना है, फिर हमें इसी का I belong to J A I का यूनियन निकालना है, फिर I belong to I A I का इंटरसेक्शन निकालना है और फिर हमें I belong to J A I का इंटरसेक्शन निकालना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक एक करके सबका हम निकालेंगे। तो सबसे पहले हम निकालेंगे union of I belong to I A I का। तो हम देख रहे हैं I belong to आई, यहाँ पे लिखा हुआ है I belong to आई, इसका मतलब क्या होगा कि I belong to आई का मतलब होगा कि जो हमारा ए आई का वैल्यू है, ए आई का वैल्यू है I belong to आई, मतलब आई का जो जो वैल्यू है वो हम एक एक करके पुट करेंगे इसमें। तो आई का वैल्यू हमारा टू थ्री फाइव और इसका पूरा का यूनियन है, ए आई का यूनियन है, इसका मतलब होगा A two union A three union A five, यही चीज़ हमारा होगा। तो यही चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी और समझने वाली थी। इसके बाद तो आप खुद भी बना सकते हैं। तो A two union A three union A five, तो ए टू का वैल्यू रखेंगे two four six eight, A three का वैल्यू रखेंगे फाइव सेवन एंड फिर हम ए फाइव का वैल्यू रखेंगे टू फोर फाइव। तो तीनों का जब यूनियन लेंगे तो यूनियन में हम जानते हैं कि तीनों का पूरा का पूरा एलिमेंट को लिखते हैं, लेकिन हम ये चीज़ ध्यान में रखते हैं कि हमारा कोई भी एलिमेंट रिपीट ना हो। तो वही चीज़ हम यहाँ पे लिख देंगे two four five six seven eight. अब देखिए यहाँ पे फाइव इसमें भी है, फाइव इसमें भी है, तो हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि फाइव हम दोबारा ना लिख दें।
उसके बाद हम निकालेंगे union of I belong to J A I, मतलब ए आई का वैल्यू निकालना है यूनियन में, लेकिन आई जो है हमारा जे से बिलोंग करना चाहिए, मतलब जे का वैल्यू हमारा कितना कितना है टू फोर फाइव। तो इसका मतलब हुआ कि हमारा A two union A three sorry A four union A five, इसका हम वैल्यू निकालेंगे। तो फिर ए टू का वैल्यू है टू फोर सिक्स और यूनियन फिर हम रखेंगे ए फोर का वैल्यू, ए फोर का वैल्यू है हमारा टू फाइव सेवन और फिर ए फाइव का वैल्यू है टू फोर फाइव। जो तो जो हम तीनों का यूनियन निकालेंगे तो यूनियन का मतलब ये होता है कि तीनों के जितना भी एलिमेंट है तीनों में सबको रखेंगे, लेकिन ये एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि तीनों में से किसी का एलिमेंट को रिपीट ना करा दे। टू फोर सिक्स और यहाँ पे टू फोर सिक्स एट, इसमें से देखिए टू लिख दिए तो टू नहीं लिखेंगे, फिर फाइव लिखेंगे, फिर यहाँ पे सेवन और यहाँ पे टू फोर फाइव तो यहाँ पे लिखा गया है, इसीलिए ये हमारा हो जाएगा, वो हमारा इसका वैल्यू हो जाएगा। फिर थर्ड में हमें निकालना है I belong to I A I. तो आई बिलोंग टू आई का मतलब होता है, आई बिलोंग टू आई का मतलब होता है कि जो हमारा आई का जितना भी वैल्यू आएगा, आई में हमारा जो दिया हुआ है कैपिटल I में, तो ये हमारा जो जो वैल्यू आएगा उस सब का इंटरसेक्शन लेंगे। तो आई का हमारा वैल्यू ऊपर ही दे दिया गया है, I equals to two three five हमारा दे दिया गया है। तो हम यहाँ पे रखेंगे ए टू का वैल्यू इंटरसेक्शन ए थ्री का वैल्यू और इंटरसेक्शन ए फाइव का वैल्यू। तो तीनों का जब इंटरसेक्शन निकालेंगे तो ए टू का वैल्यू यहाँ पे ए टू का मान रखेंगे, फिर ए थ्री का और फिर ए फाइव का, और तीनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे। इंटरसेक्शन निकालने का मतलब होता है कि तीनों में देखेंगे कि कौन सा एलिमेंट कॉमन है हमारा। तो यहाँ पे टू फोर सिक्स एट है, दूसरे वाले में फाइव सेवन है और तीसरे वाले में टू फोर फाइव है। तो हम देख रहे हैं कि टू इसमें है, इसमें है, लेकिन इसमें नहीं है, फाइव इसमें है, इसमें है, लेकिन इसमें नहीं है, मतलब कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है, मतलब इसका आंसर हो जाएगा फाइव, मतलब नल सेट या फिर एम्प्टी सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद फोर्थ नंबर में हमें निकालना है intersection of I belong to J A I का वैल्यू। तो सबसे पहले हम पता करेंगे कि आई बिलोंग टू जे कौन कौन सा एलिमेंट जे से बिलोंग कर रहा है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि कौन कौन सा एलिमेंट जे से हमारा बिलोंग कर रहा है। तो ऊपर हमें दिया गया है जे बराबर टू फोर फाइव दे दिया गया है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू फोर फाइव एक एक करके वैल्यू पुट करेंगे। तो ए टू और फिर इंटरसेक्शन यहाँ पे है तो intersection A four intersection A five. तो ए टू का वैल्यू रखेंगे two four six eight, A four का वैल्यू रखेंगे two five seven and A five का वैल्यू रखेंगे टू फोर फाइव। तो इस तीनों का जब वैल्यू रखेंगे तो हम इंटरसेक्शन में जानते हैं कि तीनों का कॉमन एलिमेंट देखेंगे। तो कॉमन एलिमेंट हमारा देखिए इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, टू हमारा कॉमन एलिमेंट है। बाकी कोई भी एलिमेंट जो है हमारा तीनों में कॉमन नहीं है। फोर को अगर देखेंगे तो फोर इसमें तो है फर्स्ट वाले में और थर्ड वाले में भी है, लेकिन यहाँ पे सेकेंड वाले में नहीं है। वैसे ही सिक्स हमारा सेकेंड में नहीं है और ना थर्ड में है। फिर एट है तो वैसा ही नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ इसमें टू कॉमन है, तो टू हमारा इसका आंसर हो जाएगा। तो यही था इसका सॉल्यूशन। और आगे भी वीडियो आएगी, आगे इसके बाद आएगी आपको क्वेश्चन नंबर टू की, उसके बाद क्वेश्चन थ्री की, एक एक क्वेश्चन करके हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको इस चैनल पे आएगा। तो अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।